अभी हम लोग एनसीईआरटी का एक्सरसाइज नंबर 9.4 देखने वाले हैं, class 12 physics का। इस क्वेश्चन में एक छोटा सा मिस्टेक है, ठीक है। यहाँ पर 47 डिग्री एंगल दिखाया गया है, जबकि एक्चुअली में यहाँ पे 41 डिग्री होगा, तभी जाकर के आपका सारा आंसर, तीनों आंसर मैच कर जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन ये बोल रहा है कि जब लाइट एयर से ग्लास में जा रहा है, एक बार एयर से वाटर में जा रहा है और एक बार वाटर से ग्लास में जा रहा है, तब angle of incidence, angle of refraction 60 65 है, ये 60 35 है, और यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस 60, यहाँ 41 और यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस 45 है। तो यहाँ पर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ये वाला एंगल मेरा कितना डिग्री होगा ये हमको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे 47 कर दिया है मिस्टेक से, तो ये नहीं होगा, 41 होगा, तभी आपका सवाल बनेगा, नहीं तो गलती हो जाएगा, ठीक है। तो चलो आप देखो क्या करना है। स्नेल्स लॉ से हम लोग चाहे तो यहाँ पे लिख सकते हैं sine i by sine r is equal to क्या, μ2 बटे μ1 ना। तो साइन आई यानी कि कितना, ये पहला एंगल है, लाइट इसमें से उसमें जा रहा है, तो ये angle of incidence 60 degree by sine r is, r हो गया क्या 35, μ2 दूसरा वाला मीडियम कौन सा है मेरा, ग्लास है, और पहला वाला जो मीडियम है वो है ना, वो क्या है, एयर है। एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 होता है, आपको पता है। ग्लास का भी हम लोग निकालेंगे इसी को सॉल्व करके। तो साइन 60 डिग्री का वैल्यू होता है 0.866, ठीक है। अच्छा, डिवाइडेड बाय साइन 35 डिग्री का वैल्यू होता है 0.573, ठीक। उसके बाद इधर ये तो 1 हो गया मेरा, ये हो गया क्या म्यू जी, ठीक। जब इसको ज़रा सॉल्व किया जाए तो mu g is equal to, यानी कि ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना आएगा, इसको जब इससे आप डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा 1.51, ठीक है। तो आप सॉल्व करके चेक कर सकते हो इसका वैल्यू या इसका वैल्यू कैलकुलेटर पर भी निकाल करके चेक कर सकते हो, इतना डिवाइडेड बाय इतना, इतना आ जाएगा, ठीक है। ये आपको आंसर में भी दिया हुआ है। अच्छा, अब आगे इस पर बात करते हैं। यहाँ के अनुसार देखा जाए तो ज़रा, ठीक है, यानी कि ये म्यू जी यानी ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इतना आया, ठीक है। यहाँ पर अब एक चीज़ यहाँ पर देखा जाए, यहाँ पर भी स्नेल्स लॉ लगाएंगे अगर, तो साइन आई, तो पहले तो रे इसमें है ना, तब ना इधर जा रहा है, तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस काम कर रहा है, तो sine i by sine r, ठीक है, बराबर μ2, तो लाइट इसमें से इसमें जा रहा था, ये दूसरा मीडियम हुआ μ2, ठीक है, यानी कि refractive index of water mu 2 बटे μ1, यानी एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो साइन 60 का वैल्यू तो 0.866 डिवाइडेड बाय साइन क्या लेते हैं 41 डिग्री का जो वैल्यू होता है वो होता है 0.656, ठीक है, बराबर क्या लेते हैं म्यू डब्ल्यू यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर, और एयर का तो मेरा 1 होता है तो 1 नीचे लिखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे म्यू डब्ल्यू यानी कि वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो आएगा, इतना को जब आप इससे डिवाइड करोगे तो क्या बोलते हैं, ये डिवाइड करके ये मेरा आ जाएगा 1.32 आएगा, ठीक है। तो क्या बोलते हैं वाटर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आया हमारा वो कितना 1.32 आया, ठीक है।
ये चीज़ भी सही, यहाँ तक भी कर लेंगे। अब उसके बाद आगे बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखो तो आप क्या लगाओगे फॉर्मूला, यहाँ पे होता है साइन आई बाय क्या, sine R is equal to mu two बटे म्यू वन, यही ना करना है। तो साइन आई ये इंसिडेंट रे है तो इसके साथ नॉर्मल जो एंगल बनाएगा angle of incidence sine i यानी कि क्या 45 बाय साइन are, ये वाला एंगल हमको निकालना है, आर हमको ये मालूम नहीं है तो इसको आर ही छोड़ देते हैं, बराबर म्यू टू यानी कि दूसरा वाला मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, दूसरा कौन सा है ग्लास, बटे म्यू वन यानी कि पहला वाला मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और ये पहला कौन सा है वाटर। तो यहाँ से हम लोग चाहे तो साइन are में आर का वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आर कैसे निकालेंगे, तो आप एक चीज़ देखो लिख सकते हो आप साइन 45, इसको इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं और ये डिवाइड में आ जाता है, ये उधर चला जाएगा इंटू म्यू डब्ल्यू अब बाई ये क्या डिवाइड में आ जाएगा mu g is equal to क्या आ जाएगा साइन are. आप देखो आप सॉल्व कर सकते हैं इस चीज़ को। अच्छा साइन 45 का सारा चीज़ का वैल्यू रखते हैं हम लोग, ठीक है। तो जैसे ही क्या आते हैं ये साइन 45 का वैल्यू आ जाएगा, वो हो जाता है मेरा 0.707, ठीक है, इंटू म्यू डब्ल्यू हम लोग निकाल चुके हैं 1.32 यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर बटे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास की बात करें तो वो है 1.51, वो कितना है टोटल के बटे में है ना, डिवाइड में है ना, तो 1 पॉइंट कितना है 1.51 is equal to मेरा क्या है साइन are, ठीक है, साइन are हो गया। तो यहाँ पे अब हम लोग क्या करते हैं जरा सॉल्व कर ले इसको, जैसे ही इससे मल्टीप्लाई करोगे आप तो ये दोनों क्या करते हैं मल्टीप्लाई होके आ जाएगा 0.933, ठीक है, 933 और divided by 1.51 is equal to sine R, ठीक। अब इसको जैसे ही इससे आप डिवाइड करोगे तो ये मेरा आ जाएगा 0.61788 बराबर क्या साइन are. अब एक चीज़ है क्या कहते हैं, आप ये चीज़ देखोगे तो ये जो वैल्यू आता है साइन are का, आप इसको लिख सकते हो आर बराबर ये इधर आ जाएगा तो साइन इनवर्स 0.61788, ठीक है। तो ये जो है साइन इनवर्स ये कितना का वैल्यू होता है, तो इसको जब सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा आर बराबर आपका क्या कहते हैं ये लगभग 38.1610 इतना डिग्री होता है, ठीक है। लेकिन इसी को आर बराबर लगभग हम लोग लिख सकते हैं 38 डिग्री, ठीक है, ऐसा। या फिर आप यहाँ से भी देख सकते हैं ये जो वैल्यू है साइन 38 पॉइंट इतना का वैल्यू होता है ये, तो इसको आप लिख सकते हो साइन 38 या आर बराबर ये जो एंगल है ये एंगल मेरा कितना आ गया 38। अब आप आंसर चेक करके देखो तो इसका भी वैल्यू इतना दिया हुआ है, इसका वैल्यू भी इतना दिया हुआ है और आर बराबर वो लगभग में अप्रॉक्स में वो दिया हुआ है, ठीक है। सोल्यूशन पसंद आया हो तो लाइक करना, और हाँ याद रहे यहाँ 47 गलती से हुआ है, 41 होगा एक्चुअल में, सही बात।